एक online cashless इनका claims होते हैं जो इंश्रेंस companies जो third party administrator बना के रखते हैं लोग कुछ companies इटसेट staff थर्ड पर्टी एड्मिस्ट्रेटर हैं और कुछ कंपनी जो बड़ी कंपनी तो टीपीएस रखे हुए हैं उन्हीं को अधिकार होता है कि यह ऑनलाइन जो हेल्थ इंशुरेंस है इसको कैश्लेस रूप से सेंक्शन करें हैं कई इस्पतालों से शिकायत आ रहे थी कि इसमें कर रहे हैं लोग की थोड़ा संख्या ज्यादा होगी संख्या ज्यादा इसको आगर नहीं करेंगे इसको जो भी अधिकार प्रत्त हैं इसमें जिल्द अधिकारी को उसमें उनकों गरिफ्तार किया जाएगा इसके लिए यह बहुत-बहुत-पुड है कि ओन्नाइन कैश्ट पैसे बचा पैसा पेकरता है जब इस पर बढ़ रहते हैं तो ना केवल अपने परशान होते हैं उसका दूसरा अशर यह आता है कि अन्य जो पेशन शहर के हैं उनके लिए बैट वेकर्ड नहीं हो पाते हैं तिन दोनों कारणों से इनकी मीटिंग लेए थी अस्पताल के को सक्षिताब नहीं दी गही है इन लोगों को कि यह लोग दो घंटे के अंदर ऑनलाइन की जो अनके आने चाहिए दो घंटे में नहीं आएंगे इसमें लिखित आदेश भी जारी कर रहे हैं तो इनके नाके बर इंदौर में स्थिति इनके जो अधिकारी है इंस्रेंस कंपनी है वो टीपीए भी खुदी है और प्राइवेट इंस्रेंस कंपनी भी खुदी है उसके डिले की शिकाहते सबसे आया थी उनके जो प्रतिनी दिया थे इस पर समझा दिया गया है कि क्रिमिनल केस से बच्चे हो और दो घंटे के अंदर अप्रूबल ने यह भी बोला